Hi guys, this is CA Shitij Gupta and you are watching Wealthy's YouTube channel. तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कि ऐसी जो वॉलेटाइल मार्केट कंडीशंस हैं इसमें बिना किसी research के और बिना हिस्टोरिकल डेटा के इन्वेस्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। लेकिन ऐसे में आपको हेल्प करता है एक फाइनेंशियल एडवाइज़र जो आपको बताता है कि आपको कब और कहाँ अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए, because जो भी फाइनेंशियल एडवाइजर्स होते हैं they have years of experience and they will help you, guide you and advise you in making better portfolio. अब दोस्तों अगर आप भी अपना पोर्टफोलियो बेटर बनाना चाहते हैं और एक पर्सनल गाइडेंस आप यहां पर लेना चाहते हैं तो आप बात कर सकते हैं Wealthy के ट्रस्टेड wealth partners के साथ। यहां पर मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, डिस्क्रिप्शन में सबसे पहली लाइन है, वहां पर आपको क्लिक करना है और आपको अपनी जो meeting है वो आप फिक्स कर सकते हैं Wealthy के ट्रस्टेड wealth partners के साथ। और याद रखिए ये meeting बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं देने। आप ये meeting अटेंड कीजिए, अपनी जितनी भी आपकी प्रॉब्लम्स है उसको डिस्कस कर सकते हैं और आप बात कर सकते हैं कि कहां पे अपनी गाइडेंस आपको ले सकते हैं कि आपको कहां पर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए। और जो Wealthy के ट्रस्टेड wealth partners हैं वो आपको हेल्प करेंगे in investing your money safely and securely. दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं Mirae Asset mid cap fund के बारे में। तो ये एक मिड कैप कैटेगरी का फंड है और मेजरली ये फंड अपना जो पैसा है वो टॉप 101 से 250 कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं। तो इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे ये फंड कैसा फंड है, कैसी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी इस फंड की रहती है और ये सारी बातों पे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो आइए चलते हैं दोस्तों और देख लेते हैं ये वीडियो।
तो दोस्तों जैसे कि हमने बात की थी, ये एक मिड कैप फंड है। अगर इसके बेंचमार्क इंडेक्स की बात करते हैं तो निफ्टी मिड कैप 150 TRI इसका बेंचमार्क इंडेक्स चल रहा है और ये 101 से लेकर 250 कंपनीज में अपना मेजर पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट कर रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर इस फंड के लॉन्च डेट की, तो जुलाई 2019 से ये फंड अभी लॉन्च हुआ है। तो अभी कंपैरेटिवली अगर आप देखेंगे बहुत ज़्यादा पुराना फंड ये नहीं है, लगभग तीन साढ़े तीन साल पुराना ये फंड अभी यहाँ पर हुआ है। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लें अब इसके फंड मैनेजर की, तो ये हमेशा से मैंने जब भी इस फंड के बारे में बात की है, काफ़ी पॉजिटिव बात है कि सिंस इंसेप्शन एक तो सेम फंड मैनेजर इस फंड के साथ जुड़े हुए हैं और उसके साथ साथ इन फंड मैनेजर का एक्सपीरियंस भी अच्छा है। जो एक इनका अलग एक फंड है Mirae Asset blue chip emerging fund, उसमें भी ये फंड मैनेजर यहाँ पर हैंडल करते हैं। तो एक अच्छा एक्सपीरियंस यहाँ पर इस फंड मैनेजर के पास यहाँ पर मौजूद है। वहीं दोस्तों बात करें अगर इस फंड के साइज़ की, तो लगभग अगर आप देखेंगे 9000 करोड़ के आसपास इस फंड का साइज़ इस वक्त हो चुका है। तो काफ़ी अच्छा खासा फंड का साइज़ इस वक्त है। और अगर आप वैसे ओवरऑल देखेंगे अभी भी बहुत ज़्यादा स्कोप है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा इसका फंड साइज हो गया कि इसकी परफॉर्मेंस पे असर आने लगे, तो उस एंगल से भी अगर आप देखते हैं कि ज़्यादा फंड साइज है लेकिन अभी भी काफ़ी लिमिटेड आप इसको मान सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें इसकी मार्केट कैप एलोकेशंस पे, तो लार्ज कैप कंपनीज में 15% पैसा, मिड कैप कंपनीज में 66% पैसा और स्मॉल कैप कंपनीज में 17% पैसा ये फंड लगाकर चलता है। तो अगर आप इस फंड को समझेंगे तो आपको एक चीज़ समझ आएगी कि देखिए डाउनसाइड प्रोटेक्शन के लिए कुछ पैसा ये लार्ज कैप कंपनीज में भी लगाकर चल रहा है और एक्स्ट्रा अल्फा जनरेट करने के लिए थोड़ा सा पैसा ये स्मॉल कैप कंपनीज में भी चला लगाकर चल रहा है। तो एक बैलेंस बनाकर चलने की ये फंड यहाँ पर कोशिश करते हुए नजर आ रहा है। तो ये एक काफ़ी पॉजिटिव बात मुझे इस फंड की यहाँ पर नजर आती है। वहीं दोस्तों एग्जिट लोड पे बात करें तो अगर आपने अपना डाला हुआ पैसा एक साल के अंदर निकाल लिया तो आपको वन परसेंट एग्जिट लोड देना होगा। एक साल के बाद अगर आप कोई भी पैसा निकालते हैं तो आपको किसी भी तरह का एग्जिट लोड नहीं देना होगा। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इस फंड की रिस्क रेशियोज पे, तो सबसे पहले अगर हम स्टैंडर्ड डेविएशन पे यहाँ पर बात कर लें तो स्टैंडर्ड डेविएशन किसी भी फंड का ये बताता है कि एक फंड कितना ज़्यादा वॉलेटाइल है रिटर्न्स देने के मामले में। और अगर हम इस फंड की यहाँ पर बात करते हैं तो स्टैंडर्ड डेविएशन इसका 20.98 के आसपास चल रहा है, कैटेगरी एवरेज 19.23 के आसपास है। तो अभी जो ये कैटेगरी एवरेज है उससे थोड़ा सा ज़्यादा वॉलेटाइल ये फंड यहाँ पर नजर आता है। वहीं अगर हम बात करें शार्प रेशो की तो 0.91 पर के आसपास इसकी शार्प रेशो है। तो शार्प रेशो किसी भी फंड की ये बताती है कि एक फंड कितना ज़्यादा रिस्क एडजस्टेड रिटर्न दे रहा है। तो शार्प रेशो के मामले में बेटर करते हुए ये फंड नजर आ रहा है। और टर्नओवर रेशो भी इसकी काफ़ी लिमिटेड है। यहाँ पर टर्नओवर रेशो किसी भी फंड की दोस्तों ये बताती है कि एक फंड कितना ज़्यादा अपने पोर्टफोलियो में चेंजेस यहाँ पर कर रहा है। तो टर्नओवर रेशो काफ़ी लिमिटेड यहाँ पर नज़र आती है, बहुत ज़्यादा चेंजेस ये फंड अपने पोर्टफोलियो में नहीं करता है। और ये हमेशा से मुझे किसी भी फंड की एक अच्छी बात लगती है कि बहुत ज़्यादा टर्नओवर रेशो जिन फंड्स की नहीं होती, यानी कि जिन कंपनीज को वो पोर्टफोलियो में ऐड कर रहा है उनको लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया जा रहा है। उसी तरह दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करें टॉप सेक्टर्स पे, तो यहाँ पर पॉजिटिव बात क्या है कि मेजरली अगर आप जो टॉप फाइव सेक्टर्स देखेंगे, हेल्थ केयर सेक्टर को अगर आप फिर भी थोड़ा सा छोड़ दें तो financial, automobile, material, capital good sector, ये इंडिया थीम है उस पर फोकस कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा जो इन सेक्टर्स का चलना ना चलना है वो इंडिया की जो इकॉनमी है, इंडिया में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उस पर डिपेंड करता है। तो ये मुझे काफ़ी अच्छी बात इस फंड की यहाँ पर लगती है कि ये इंडिया पे डिपेंडेंट होके चलने वाले सेक्टर्स में से फंड यहाँ पर पैसा लगाते हुए यहाँ पर नजर आ रहा है। तो आने वाला एक साल थोड़ा उन कंपनीज के लिए टफ माना जा रहा है जो कंपनीज फॉरेन
से आने वाली इनकम पे ज़्यादा डिपेंडेंट है, जैसे कि आईटी सेक्टर हो गया, एक्सपोर्ट सेक्टर्स हो गए, वो वहाँ पर बहुत ज़्यादा अभी रिस्क माना जा रहा है। लेकिन ये कैपिटल गुड्स, मटेरियल, फाइनेंशियल, ये सेक्टर मेजरली इंडिया पे डिपेंडेंट है। इंडिया की इकोनॉमी में जैसी ग्रोथ आएगी उस हिसाब से ये सेक्टर भी आने वाले टाइम में ग्रो हो सकते हैं। वहीं अगर हम कंपनीज पे बात करें तो देखिए बहुत ज़्यादा चेंजेस ये पोर्टफोलियो में नहीं करता है। जब हमने लास्ट टाइम इस फंड का रिव्यू किया था तो लगभग इनमें से काफ़ी सारी कंपनीज इसके पोर्टफोलियो में उस वक्त भी मौजूद थी। Federal Bank, Axis Bank, Bharat Forge, ये काफ़ी लंबे टाइम से इन कंपनीज पे यहाँ पर भरोसा करते हुए चल रहा है। और एक अच्छा मिक्सचर यहाँ पर लगता है कि अगर आप यहाँ पर देखेंगे थोड़ी डिफरेंट कंपनीज को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करता है। नॉर्मली हम जब मिड कैप फंड्स देखते हैं तो ऐसी कंपनीज देखने को नहीं मिलती है, तो डाइवर्सिफिकेशन के एंगल से काफी अच्छा पॉजिटिव ये फंड यहाँ पर नजर आता है। वहीं दोस्तों अगर हम रिटर्न्स पे यहाँ पर बात करते हैं इस फंड की, तो अगर आपने इस फंड में तीन साल पहले दस हज़ार रुपये लगाए होते तो आपका पैसा इस फंड ने डबल कर दिया है। तीन साल में आपके लगाए हुए दस हज़ार रुपये इस फंड ने बीस हज़ार रुपये के आसपास बना दिए। ट्वेंटी सिक्स परसेंट की रिटर्न इस फंड ने आपको तीन सालों में दी है, तो बहुत अच्छी रिटर्न्स तीन सालों में ये फंड दे रहा है। दो साल में ट्वेंटी सेवन परसेंट की रिटर्न और एक साल में सेवन परसेंट के आसपास की रिटर्न। और सिंस इंसेप्शन यानी कि जुलाई दो हज़ार उन्नीस से अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर भी ट्वेंटी सेवन परसेंट की रिटर्न ये फंड यहाँ पर दे रहा है। आपके लगाए हुए दस हज़ार रुपये इस फंड ने बाईस हज़ार सात सौ के आसपास कर दिए हैं। तो रिटर्न्स काफ़ी अच्छी है इस फंड की। अगर आप देखते हैं सिंस इंसेप्शन देखें, तीन साल, दो साल, एक साल, किसी भी पीरियड में अगर आप देखते हैं तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर ये फंड जनरेट करते हुए नजर आ रहा है। तो लगातार एक अच्छी रिटर्न्स आप इस फंड से यहाँ पर देख रहे हैं, कंसिस्टेंट रिटर्न्स है, काफ़ी अच्छी बात है। हालांकि बहुत पुराना फंड नहीं है, तीन चार साल पुरानी फंड है और जब से ये फंड आया है तब से हम इस फंड पे बात कर रहे हैं कि एक अच्छा फंड यहाँ पर नज़र आता है, क्योंकि कंपनी अच्छी है, म्यूचुअल फंड हाउस अच्छा है, फंड मैनेजर अच्छे हैं और उसके बाद से एक कंसिस्टेंट रिटर्न जब से ये फंड लॉन्च हुआ है तब से ये फंड जनरेट कर पा रहा है। लेकिन एक चीज़ आपको देखनी ज़रूरी हो जाती है कि एसआईपी में कैसी रिटर्न्स यहाँ पर है। तो एसआईपी की रिटर्न्स की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर भी एक कंसिस्टेंट रिटर्न्स दिखती है। तीन साल में ट्वेंटी सेवन परसेंट की रिटर्न, दो साल में फिफ्टीन परसेंट की और एक साल में ट्वेल्व परसेंट की। और देखिए दोस्तों, आपको पता ही है कि मार्केट में एक साल से बहुत पॉजिटिव रिटर्न्स नहीं आई है, स्पेशली मिड कैप और स्मॉल कैप कंपनीज में। उसके बावजूद भी ये फंड एक कंसिस्टेंट रिटर्न्स इन्वेस्टर्स को जनरेट करके दे रहा है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात किसी भी फंड हाउस के लिए यहाँ पर रहती है। लेकिन ये चीज़ भी देखनी ज़रूरी है कि क्या ये फंड एक्चुअल में अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा कि एक, दो और तीन साल तीनों ही पैरामीटर्स में
ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को आराम से बीट करते हुए आ रहा है। हालांकि छः महीने में थोड़ा सा स्लाइटली इसके बेंचमार्क इंडेक्स से रिटर्न दिया, लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर आप देखते हैं तीन साल, दो साल, एक साल, किसी भी पीरियड में अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो ये फंड एक कंसिस्टेंट अच्छा परफॉर्मर यहाँ पर रहा है, बेंचमार्क इंडेक्स को भी यहाँ पर बीट करते हुए आ रहा है। हालांकि मिड कैप फंड्स में स्लाइटली ज़्यादा रिस्क ये लेता है और वो चीज़ आप यहाँ पर समझ कर चलिएगा अगर आप इस फंड में इन्वेस्ट करते हैं। मैं खुद भी इस फंड में इन्वेस्ट करता हूँ तो आपको वो चीज़ को भी एज अ डिस्क्लोजर यहाँ पर याद रखना है। और एक चीज़ याद रखिएगा, वीडियो किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट की एडवाइस आपको नहीं देती है। किसी भी फंड में इन्वेस्ट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर बात कर लें। मेरी तरफ से दोस्तों बस इतना ही, धन्यवाद।